Delhi में शराब घोटाले से संबंधित money लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सदस्य नेता Sanjay Singh को सत्ताईस अक्टूबर तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। आपको बता दें कि उन्हें पहले दी गई हिरासत की अवधि पूरी होने पर शुक्रवार को उन्हें राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया गया था। इस दौरान विशेष न्यायाधीश एम के नागपाल ने Sanjay Singh को जेल भेज दिया। दरअसल ED ने राज्यसभा सांसद को चार अक्टूबर को गिरफ्तार किया था। ED ने आरोप लगाया है कि Sanjay Singh अब खत्म हो चुकी नीति के निर्माण और कार्यान्वयन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिससे कुछ शराब निर्माताओं, थोक विक्रेताओं और खुदरा विक्रेताओं को मुनाफा हुआ है। कोर्ट में सुनवाई के दौरान Sanjay Singh ने कहा कि आपके आदेश पर आठ दिन ED ने जांच की। ED ने आपसे कहा था कि मामले में अन्य आरोपियों से आमना सामना कराना है, इनसे पूछिए कितने लोगों से सामना करा है। आठ दिन में दो से तीन घंटे पूछताछ की और एक आदमी से सामना कराया। आप नेता ने कहा कि इनके सवाल आप जरूर सुन ले, अगर इनकी मंशा जांच करना होती तो गंभीरता से करते। मैंने एक बीमार बच्चे की मदद के लिए एक लाख रुपए का डोनेशन दिया था, उस पर सवाल किए गए हैं। ये ED एंटरटेनमेंट डिपार्टमेंट बन गया है। अडानी के घोटालों के बाद मैंने कही। इस पर कोर्ट के जज ने Sanjay Singh को कहा कि अगर आपको इस तरह की स्पीच दे रही है तो यहाँ आने की कोई जरूरत नहीं है, आपकी वीडियो कॉन्फ्रेंस से पेशी हो सकती है। वहीं आपको बता दें कि Sanjay Singh ने जेल में कई किताबों की मांग की है, जिनको कोर्ट ने इजाजत दे दी। बता दें कि अदालत ने शुक्रवार को आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सदस्य Sanjay Singh को आबकारी नीति से संबंधित money लॉन्ड्रिंग मामले में चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। सुनवाई के दौरान ED ने अदालत को बताया कि आरोपी से पूछताछ पूरी हो गई है, लेकिन मामले में जांच की जा रही है, ऐसे में उन्हें न्यायिक हिरासत में भेजा जाए। अदालत ने ED की आग्रह स्वीकार करते हुए Sanjay Singh को सत्ताईस अक्टूबर तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।